हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. रिकॉर्ड आवेदन दोस्तों हो रहे हैं इस बार TGT PGT 2022 में। अब तक कितने आवेदन हो चुके हैं इसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। साथ ही साथ आप लोगों के कुछ सवाल जो आ रहे थे उसको भी मैं इसी वीडियो में क्लियर करूंगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। इसी के साथ साथ दोस्तों आपको अपनी तैयारी भी अब शुरू कर देनी है, क्योंकि परीक्षा जल्द कराए जाने की तैयारी चल रही है। कंपटीशन इस बार काफ़ी तगड़ा होगा, तो आप लोग लग जाइए अपनी परीक्षा में और एग्ज़ाम कार्ड की ये किताबें आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प भी करेंगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक और ज़रूरी सूचना, अग्रवाल एग्ज़ाम कार्ड लेकर आ गया है UP TGT एग्ज़ाम के लिए सॉल्ड प्रैक्टिस सेट और सॉल्ड पेपर्स। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, आठ विषयों का प्रैक्टिस सेट और सॉल्ड पेपर रेडी है, जिसमें सामाजिक विज्ञान, कला, जीव विज्ञान, गृह विज्ञान, गणित, अंग्रेजी, हिंदी और विज्ञान शामिल हैं। इसमें पंद्रह प्रैक्टिस सेट और चार सॉल्ड पेपर हैं। ये practice set previous year paper पर ही आधारित हैं और 2021 तक के प्रीवियस ईयर के पेपर्स इसमें इन्वॉल्व हैं। अगर आप तैयारी करते हैं इन बुक से तो आप TGT का एग्ज़ाम इजीली क्लियर कर सकते हैं। यदि आपको किताबें लेनी हैं ऑनलाइन तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, एक बार चेकआउट जरूर करिएगा। तो दोस्तों TGT PGT में इस बार पदों की संख्या तो ज़्यादा नहीं है। TGT बालक वर्ग में बात करें तो तीन हज़ार दो सौ तेरह पद हैं, वहीं पर बालिका वर्ग में सिर्फ तीन सौ छब्बीस ही पद हैं। लेकिन इसके बावजूद आवेदन में कोई भी कमी नहीं है, रिकॉर्ड आवेदन हो रहे हैं। बात करें दोस्तों कुल आवेदन का, रजिस्ट्रेशन का, तो यहाँ पर आंकड़ा आठ लाख के पास पहुँच गया है। सिर्फ रजिस्ट्रेशन की मैं बात कर रहा हूँ। और अंतिम रूप से जिन्होंने अपने फॉर्म को सबमिट कर दिया है, यानी कि फ़ी पेमेंट वगैरह करके जो डिटेल्स भरनी है सब कुछ भर के फाइनल सबमिट जिन्होंने कर दिया है, उनकी संख्या पाँच लाख के पार चली गई है। तो रिकॉर्ड आवेदन हो रहे हैं, पदों की संख्या कम है, लेकिन इसका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है। पिछली बार पंद्रह लाख से अधिक आवेदन हुए थे, अभी वहाँ तक आंकड़ा तो नहीं पहुँचा है, लेकिन अभी समय है, तीन जुलाई तक रजिस्ट्रेशन होंगे और 9 जुलाई तक फाइनल फॉर्म सबमिट होगा। बहुत सारे छात्र लास्ट समय में ही फॉर्म भरते हैं, लेकिन दोस्तों आप लोग जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी फॉर्म भर लीजिए, क्योंकि इस बार लास्ट डेट बढ़ने की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं है। सर्वर बिल्कुल ठीक चल रहा है, इस बार कोई समस्या नहीं आ रही है वेबसाइट में, और जानकारी ये प्राप्त हो रही है कि लास्ट डेट इस बार नहीं बढ़ने वाला है। हालांकि यदि लास्ट समय में प्रॉब्लम आ जाए वेबसाइट में तो वो बात अलग है, लेकिन 90 परसेंट चांसेस यही हैं कि वेबसाइट में दिक्कत इस बार नहीं, नहीं आएगी, क्योंकि चयन बोर्ड का खुद का सर्वर इस बार आ गया है। पिछली बार जैसी अब समस्या नहीं है और लास्ट डेट बढ़ने की भी उम्मीदें नहीं है। और मुझे ये आशा है कि जितने लोग हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, आप सभी लोगों ने अपना फॉर्म भर दिया होगा। यदि नहीं भरा है तो आप हमारा वीडियो देख लीजिए, फॉर्म कैसे भरना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। कोई कन्फ्यूज़न हो तो जल्दी से कमेंट करिए और हमसे उसकी जानकारी ले लीजिए।
बात करें दोस्तों मेल और फीमेल किसमें आवेदन ज़्यादा हो रहे हैं, तो जाहिर सी बात है बालक वर्ग में आवेदन ज़्यादा हो रहे हैं, क्योंकि बालक वर्ग में सभी पुरुष आवेदन कर रहे हैं, पुरुषों के पास ऑप्शन है नहीं तो वो बालक वर्ग में ही आवेदन कर रहे हैं। और बहुत सारी बालिकाएं भी बालक वर्ग में आवेदन कर रही हैं, क्योंकि बालिका वर्ग में इस बार सीटें काफ़ी ज़्यादा कम है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक एक सीट एक एक सीट कुछ विषयों में है, तो बहुत सारी बालिकाएँ भी बालक वर्ग में ही आवेदन कर रही हैं। बात करें विषयवार किस विषय में सबसे ज़्यादा आवेदन अभी तक हुए हैं, तो ये जानकारी प्राप्त हो रही है TGT में सोशल साइंस सामाजिक विज्ञान में अभी तक सबसे ज़्यादा आवेदन हुआ है। उसके बाद हिंदी और संस्कृत में भी आवेदन काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं। उसके बाद इंग्लिश, फिर मैथ, साइंस, बायोलॉजी में आवेदन आ रहे हैं। बाकी तो सभी विषयों में आवेदन आ ही रहे हैं, चाहे वो कला हो, कॉमर्स हो, गृह विज्ञान हो या उर्दू हो, लेकिन सबसे ज़्यादा आवेदन जो अभी तक प्राप्त हुआ है वो सोशल साइंस का है। उसके बाद फिर संस्कृत, हिंदी है। तो आप लोग अपनी पढ़ाई करिए, तैयारी में लग जाइए। कंपटीशन ज़्यादा होगा इस बार, क्योंकि अभ्यर्थी ज़्यादा हैं और सीट कम है। पदों की संख्या को बढ़ने को लेकर भी कोई भी जानकारी नहीं निकल कर आ रही है। उम्मीद तो काफ़ी कम ही है कि इस बार पद बढ़ पाएंगे। फॉर्म भरते समय दोस्तों आपको सतर्क रहना है, क्योंकि ऑनलाइन करेक्शन का ऑप्शन नहीं है। कोई भी संशोधन आपके फॉर्म में नहीं होगा। आपके फॉर्म में यदि कोई भी गलती हो गई है और यदि आप उसे सुधारना चाहते हैं तो आपको एक नया रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो ये था दोस्तों आज के वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.